बहावरी पूरी हुई सक्षियों ने कहा दुला सरकार अब आप कोहबर में चलो कोहबर आप समझते हैं विवाह के बाद दुला दुलहन को एक कक्ष में ले जाया जाता है जहां पर लौकिक रीती से कुछ विधी की जाती है और दुलहन की जो सक्षियां होती हैं कुस विनो दादे भी दुले से करती है कोहबर कार्द क्या है स्री मामा जी के शब्दों में कोहबर इन दुहन में सीता याकी राम याको निर्णय हो जहां सोघर कोहबर नाम बर माने होता है स्रेष्ठ दुलहा स्रेष्ठ है कि दुलहन स्रेष्ठ है इसका निर्णय जिस कक्ष में होता है उसी को कोहबर कहते हैं तो उस कोहबर में लेकर के सक्षियां जाने लगी और चारो दुलहा सरकार धीरे धीरे चलने लगे सक्षियों को बढ़ान अन्दा आया एक सखी ने कहा रही सखी ये चारो दूला धीरे धीरे चल रहे हैं तुम सब तो पढ़ी लिखी हो और कई प्रकार की गीत गा रही हो कोई ऐसा गीत गाओ जिसमें धीरे धीरे चलने की कोई उपमा मिले एक सखी ने जो धीरे धीरे दूला सरकार चल रहे हैं इस क्रिया को उपमाईद किया कैसे आई इन पंक्तियों में देखते हैं पंक धीरे कैसे दूले हाथरत इस सखी चले धीरे जैसे कुल हुके परद इस सखी ऐसी उपमाँ में कावान भी बेख रहे सखी बरे और बरद के नाम कोण एक सखी पंक धीरे कैसे दूले हाथरत इस सखी पंक धीरे कैसे दूले हाथरत इस सखी चले धीरे जैसे कुल हुके परद है सखी रभू श्रीराम धीरे धीरे मंडप में चल रहे थे एक सखी ने उपमा देते हुए कहा सखी दूला सरकार ऐसे चल रहे हैं जैसे कुल हुका बरद चलता हूँ एक सखी ने कहा सखी क्या उपमा दे रही हो दूले को कोलू कोलू का बैल कह रही हो क्या इस सखी में कोई विवेक की बात है कोई ज्यान की बात है उस सखी ने कहा सखी बरद का अर्थ केवल बैल ही नहीं होता बरदकार्थ बरम्ददाती ती बरदह बरदान देने वाले को भी बरद कहते हैं और यह तो इश्वर हैं बरदान देने वाले हैं इसलिए मैं बरद कह रही हूँ उस सखी ने का सखी तुमने कोलू का बरद कहा तो कोलू का बरद तो बरदान नहीं देता तब उस सखी ने कहा सखी सच कहूं तो यह दूला भी कोलू का ही बरद है कैसे का कोलू का बरद क्या करता है का कोलू का बरद सरसों की गानी को कोलू में पेरता है यही तो करता है और यह दूला भी 84 लाख योनियों के कोलू में डाल कर हम जीवों को पेरता है इसलिए यह दूला भी कोलू का ही बराद है तेरे कोलू के बराद सरसोभानी है सकी ये चोरासी लाद प्योनी के भिठानी है सकी पग धीरे कैसे दूले हाद बराद सरसोभानी है चल धीरे जैसे कोलू के बराद सरसोभानी है लखन भीया ने का भीया इतना धीरे क्यों चल रहो कि हमें कोलू का बैल कहा जा रहा है थोड़ा लंबा लंबा डग भरो अब राम जी लंबा लंबा डग भरने लगे जब लंबा लंबा डग भरने लगे तो एक सकीने कारी सकी अब तो दूला सरकार लंबा डग भर रहे हैं कोई उपमा है क्या उपमा है कै दूला सरकार ऐसे तेज तेज चल रहे हैं जैसे बंधन से चूट करके कोई अज तेजी से भागता है वैसे दूला सरकार भी तेज तेज चल रहे हैं देख लंबी अब चाल कैसे लागे है संखी जैसे बंधन से छोटे अज भागे संखी जैसे बंधन से छोटे अज भागे संखी जैसे बंधन से कोई अज छूट कर भागे जैसे उपमा में कोई विवेक है क्या अईसी उपमा में कवन विवेक है सकी ए विवेक की बात है दूले को अज कह रही हो संस्कृत मैं भी पढ़ी हूँ अज माने संस्कृत में बकरा होता है तो दूले को बकरे की उपमा दे रही हो उसने कहा नहीं सके मैंने जो अज कहा है इसका मतलब बकरा नहीं है इसका मतलब अज माने होता है अजनमा गोस्वामी तुर्शिदास जी भी राम जी को अज कहते हैं न सो अज प्रेम भगति बस तौसल्या के गोद तो अज माने अजनमा होता है और एक बात और सुन लो इनके पिताजी के पिताजी का नाम भी अज ही था दसरजी के पिताजी का नाम भी अज था तो अज के खांदान के हैं इसलिए भी मैंने अज कहा इस आज का मतलब बक्रा नहीं होता उस सकही नहीं होता अजितो बक्रा के लोग सब कहें सकी अज तो बक्रा किलों सब कहे है सेकी अज ए हूँ अज आजा इनके रहे है सेकी तेखे लंब यब चाली कैसे रांगे है सेकी और यास्तरी स्वामी जी पहरा आज कावारा श्री स्वामी जी महराज एकि श्री स्वामी जी महराज एकि आप लोग जहां है वहीं से प्रणाम करके अपने अस्थान बर बैट जाएं अपने अस्थानबर बैट जाएं निवेदा ने कर रहा था कि राम जी ने धीरे से का भहिया या धीरे चलो तो कोलू का बैल और तेज चलो तो बकरा गुंजाईस किसी में नहीं है अब क्या करें लखन भहिया ने का भहिया आप खड़े हो जाओ और चारो दूला मंडप में में खड़े हो गए एक सकी ने का सकी अब तो चारो दूला मंडप में खड़े हो गए कोई उपमा है उस सकी ने का सकी ऐसा लग रहा है जैसे चार खंभे मंडप के पहले से गड़े थे और चार और खंभे मंडप में गार दिये गए ये जो दो सावले सावले हैं नील मनी के खंभे लग रहे हैं और ये जो दोनों गोरे गोरे हैं या स्वरण मनी के खंभे लग रहे हैं कैसे कैसे लागे अब अंग नामे ठाड़े हैं सकी कैसे लागे अब अंग नामे ठाड़े हैं सकी जो सुवड वीले मड़ी खंब गाड़े हैं सकी जो सुवड वीले मड़ी खंब गाड़े हैं सकी पग धीरे पैसे दूले हादरत हैं सकी पग धीरे पैसे दूले हादरत हैं सकी चले धीरे जैसे को लुके बढ़न हैं सै जो मैढ़े प्योपपप जो